विडियो का इंतजार था उस स्ट्राटजी को हम लोग आज की वीडियो में कवर करने वाले हैं स्ट्राटजी का नाम होने वाला है 3PM सूपर स्कैल्पिंग स्ट्राटजी बहुत लोग मैं लाइव आता हूं तो लग बग 20,000 लोग लाइव आता है मेरे साथ उसमें से 5,000 लोगों को पता है कि 3PM क्या है 15,000 लोगों को 3PM पता नहीं है 3PM की हाई लोपे ट्रेड लेते हैं प्रॉफिट करते बटन को यह नहीं पता है कि 3PM क्या है सो आज की वीडियो में मैं आपको 3PM की स्ट्राटजी रिवील करने वाला हूँ सबी चीज़ें बताऊंगा entry कहां पे लेनी है, stop loss कहां पे लेना है कौन से strike price लेनी है किस दिन आपको बड़े profits देखने को मिलते हैं सबी चीज़ें हम लोग एकदम detail में discuss करने वाले हैं पहली and most important thing is 3PM strategy को क्यों cover करना चाहिए देखिए, इसकी accuracy लगभग 90% है पिछले 30 दिनों में कि यवल 2 दिन SL कटे हैं 28 दिन, 28 दिन लगातार profits ठीक है, और profit भी बहुत बड़े-बड़े होते हैं losses बहुत च्छोटे होते हैं दूसरा सबसे important factor scalping है, आपको दिन पर बैट के trading नहीं करनी है बस आपको आना है, तीन बजे से 15 मिनट पहले आना है आपका 10 से 15 मिनट में आपका profit आप market से बाहर ठीक है, तीसरा एन सबसे important factor आपको क्यों strategy follow करनी चाहिए देखिए, अगर आपको profitable बनना है, और अगर आप loss making में है तो ये strategy आपको कहीं न कहीं अपने strategy की kit में add करना ही पड़ेगा हमेशा काम करती है maximum time काम करती है, logic भी मैं आपको समझाओंगा क्यों हम लोग इस strategy को trade करने वाले है तो बहुत जादे exciting वीडियो होने वाली है तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करते है छोटी से एक request है सबी लोग इस वीडियो को like करेंगे because ये premium strategy है जो मैं definitely आपको बता रहा हूँ तो please वीडियो को like कीजे हम लोग का aim रहेगा at least 10,000 likes सबी लोग इस वीडियो को दो-दो लोग को share करने वाले है मैं normally एक बोलता हूँ और हम लोग का aim रहेगा at least 2,000,000 नहीं 2,000,000 नहीं 5,000,000 views का हम लोग aim रखते हैं तो आप definitely ये सब करा देंगे चलिए guys वीडियो स्टार्ट करते हैं तो देखिए दोस्तों मैं हमेसे एक चीज़ पर belief करता हूँ logic logic समझना किसी भी setup का बहुत ज़्यादा जरूरी है तो 3 p.m. पैसा क्या होता है boss 3 p.m. पैसा क्या होता है कि maximum time हम लोग को किवल और किवल प्रोफिट देखने को मिलता है तो देखिए guys logic पहले मैं आपको समझा देता हूँ फिर मैं आपको और charts पे सभी strategies and everything etc मैं आपको समझाने वाला हूँ SL targets ठीके तो देखिए हर hourly interval पे 10 बजे, 11 बजे 12 बजे, 1 बजे, 2 बजे 3 बजे, क्या होता है न बड़े players आते हैं बड़े players जिनके पास अच्छा कासा पैसा है वो hourly intervals पे trade करना पसंद करते हैं ठीके होता है यह होता है जैसे माल लीजे आज Monday है तो आज Monday है तो Monday को market close हो जाएगा 3 बजे के 30 मिनट पे ठीके तो यह जो 3 बजे वाला time frame है यह last trading hour है last hour है slot का जो एक घंटे में आता है जैसे 10 ग्यारा बारह में तीन बजे वाला last trading hour आता है अब यहां पर बहुत लोग BTST, HTBT जो position morning में लिए है उसको square off करते हैं ठीके अपनी position को square off करेंगे कुछ लोग next day के लिए अपनी positions पे additions करेंगे तो इसमें क्या होता है ना कि बड़ी positions बनती है और 3 पीम में एक बड़ी moment आपको maximum time देखने को मिलती है और उसी logic पे हम लोग इस strategy को trade करते हैं ठीके समझ गए आप नॉर्मल traders क्या होता है 9 बच के 30 मिनट पे trade करेगा ठीके और करेगा भी कोई उसमें गलत नहीं है 9 बच के 35 मिनट पे trade करेगा 10 बच के 47 मिनट पे trade करेगा बड़े players भी करते हैं but बड़े players specifically hourly intervals पे थोड़ा सा ज़्यादा aggressive trade करते हैं और हम लोग जैसे भी लोग जो थोड़े से advance हो चुके हैं जो कि आप भी advance होने वाले हैं मेरे साथ तो आप भी hourly intervals पे कहीं ने कहीं इसका फाइदा उठाने वाले हैं तो logic मैंने आपको समझा दिया अब चलिए मैं आपको strategy समझा देता हूँ एक बार मैं आपको पिछले 30 दिन की accuracy दिखा देता हूँ गाईस 30 दिन में 28 दिन profit दो दिन loss accuracy देखेंगे लगभग 93% कोई भी strategy अगर 90% से उपर है तो समझे कि आप वो super से उपर है ठीके मैं तो कहता हूँ 80% भी है तो भी बहुत बड़ी है केवल 7% का loss ठीके तो ये आपका accuracy है 3PM में अब चलिए सीधे हम लोग strategy देखते हैं पहले चीज आपको किसमें इसको apply करना है फिर आप nifty bank में apply कीजे फिर आप fin nifty में भी apply कर सकते हैं विकाज बहुत लोग fin nifty भी trade करना पसंद करते हैं तो देखें गाईज हमें क्या करना है 2.55 से 3.00 बजे वाली candle का high low mark करना है क्या बोला मैंने 2.55 से 3.00 बजे वाली candle का है ये वाली है इसका high mark करना है इसका low mark करना है अगर high break करेगा तो आप call की position बनाते हैं upside में और अगर low break करता है stripe price बताऊंगा don't worry ठीक है तो आप downside में put का position लेते हैं nifty में ठीक है bank nifty में भी सेम तरीके से high break करेगा तो call low break करेगा तो put अगर आप future करते हैं तो future buying कीजे और यहाँ पर future sell कीजे अगर आप option writer है अगर नीचे break करता है तो call right करेंगे उपर break करेगा तो put right करेंगे मैं option buying के context में ले रहा हूँ because हम लोग option buyer है तो call buying and put buying हम लोग देखते हैं अब यहाँ पर ध्यान से देखिए यहाँ पर देखिए market ने low break किया sell आप कितना रखते sell आप इसी candle का ही रखते किवल 19 point का sell है तो इतना चलेगा और आपका target देखिए लगभग market ने दिया है कितना लगभग 35 point लगभग मान के चलिए 1-2 का रिस्टू reward मिला है trade कैसे लेना है very simple है इस candle का low आपने mark किया low कितना है आप महा करके रखे रहो पहले ही low है इसका यहाँ पे देख सकते हैं 1-9-4-4-9 ठीक है 1-9-4-4-9 इसका stop loss है Friday के दिन 18-20 point में आपका केवल premium में 10% का DK होज़े बहुत बड़ी बात है ठीक है तो आपने कम से कम 18-19 point का sell लिया और आपको कम से कम पहला target 20 point का रखना चाहिए 1-1 अपका पहला target होना चाहिए ठीक है ध्यान से सुनिए जो बता रहा हूँ low break किया आपने 19,449 है ना तो आपने 19,550 19,600 का strike price थोड़ा सा slightly in the money लेने में फायदा होता है आपको nifty में आपने trade लिया आपका जैसे ही 1-1 आया ठीक है जैसे ही आपका 1-1 आया आपने profit बुक किया remaining quantity का stop loss ट्रेल कीजे cost to cost और second profit आप definitely यहाँ पे book करते बिकॉज आपका risk free opportunity है अगर आपने 5,000 का risk लिया है तो उसमें से 4,000 बुक करो अपनी जैम में रखो 1,000 पे आप risk खेलो बहुत बड़ी है ठीक है चले मैं आपको और दिखाता हूँ यहाँ पे फिर से देखिए 2,55 से 3 वाली candle कौन सी है यह 25 से 3 बजे वाली candle है इसका high mark किया इसका low mark किया अब आप खुद देखिए गाईस ठीक है अब आप खुद देखिए कितना छोटा SL है ठीक है यह 25 से 3 वाली candle नीचे आप देख सकते हैं इसी के high पे एंट्री बनती इसी का low आपका SL है किवाल 12 point का SL है और देखिए आपको कितना बड़ी है टार्गेट मिला है जैसे ही आपका 1 is to 1 अचीव हुआ या फिर इस green candle के पास आप target book कर लेते maximum quantity stop loss को आप trail करते और definitely आप बड़े profits के ले जाते कौन सी strike price आप लेते entry बनती है 19,600 पे तो 19,500 या फिर 19,450 की strike price लेते यह Wednesday का chart है तो Wednesday के दिन आप क्या करोगे premium सस्ते हो चुके तो थोड़ा सा in the money जा सकते हो Friday के दिन आप 100 point चले जाओ 50 point भी in the money जाओ को चलेगा but Wednesday Thursday के दिन थोड़ा सा 1500-200 point भी in the money अब जा सकते हो please strike price सबसे important selection है अगर strike price गरत लोगे, OTM लोगे तो moment होने के बाद भी आपका profit नहीं होगा और यही सबसे बड़ा reason है कि आप profitable नहीं हो पारे because of strong because of wrong strike price selection video मैंने dialogue किये, अभी मैं आपको बता दूँगा, strike price से select करते हैं यहाँ पर फिर से देखिए, आपने, देखिए, scalp करना पोड़ेगा बहुत जादा रुकना नहीं है, देखिए, अगर आप देखेंगे, थोड़ा सा nature समझे market में क्या है, यहाँ पे resistance है, ठीक, आप खुद देख सकते हैं, यहाँ पर resistance है, ठीक है, यहाँ पर फिर एक resistance है, तो जब भी market बहुत ज़ादा resistance तो थोड़ा सा हाइली स्काल्ब करना पड़ेगा बहुत देखेंगे तो यहां पर देखेंगे तो दो पच्पंट से तीन बजे वाली कैंडल यह है इसने यहां पर दिया इसी किलो पर मेरा एसल था अगर आप देखेंगे तब भी आपको अराम से वन इस टू वन का तो बैंक ने आपको साल बर का 3% दिया वहां पर पेसेंट है यहां पर आपको 5 सेकेंड में 5% मिलेगा तो आप पेसेंस नहीं दिखाएंगे ठीक है क्यों आपको बुक करना चाहिए था आपको यहां पर सामने एक रिजिस्स दिख रहा है तो आपको यहां पर प्रॉफिट बुक करना चाहिए था ठीक है यहां पर फिर से देखें गाइस दो पजबन से तीन बज़े वाली कैंडल है पहले लोब्रेक हुआ है जैसे ही लोब्रेक है आपने तुरंत लेना है कूदना है तुरंत नाटीन थाउजन फाउजन फाउजन शिक्स अंडड़ की अब 15 बहुत होते हैं 15 में आपको अराम से 70% का रिटन मिल जाएगा अराम से मिल जाएगा ठीक है पांचे परसेंट तो कहीं नहीं गया है अब तुरंत बुक करो और मार्केट से बाहर हो जाओ क्यों आपको प्रॉफिट बुक करना चाहिए था यह भी कुशन आता है तो द जो आज टाइम पास किया मार्केट में उसमें सपोर्ट करना बहुत ज़रा ज़रूरी है यह पहले थ्री पीम में मैंने नहीं बताया था सारे सीक्रेट उधेर रहा हूं आज जस्ट फॉर यू गाइस तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अब चलिए गाइस कु तो अगर आप इस दिन टो अज़र ले रहें थोड़ा सा बड़ी सर्थ के लिए आप जा सकते हैं जैसे यहां पर देखेंगे ट्रीम आपका कव बना आपका 3.00 बना है के यहां पर यह फिधरीज बाग्रेए थैन बजे वाणी कैंडल है दो फॉपउन से तीन बजे वाली क को आप ट्रेल करते जैसे मालीज आपने चार लॉट लिया है तीन लॉट को बुक करो एक लॉट दो लॉट जैसे मालीज आपने पांच लॉट लिया जोरी तीन लॉट से टप देखिए पर्फेक्ट एसेंडिक च्राइंडर पैटन का फॉरमेशन है यह आपकी 2-5-3 बजे वाली कैंडल है आप देख सकते हैं 2-5-3 हाइब मांग किया मैंने और लो मांग किया हाइब रेक ही इसमें हाइब मैंने ट्रेड लिया और दो कोई एक कैंडल में सफ़ा सीधे टार्गेट डन वन इस्टू फॉर का रिस्थरी वर्ड आपको कोई रोग भी नहीं सकता है रिमेनिंग कॉंटी के स्टॉप लॉस को ट्रेल करो को स्टू को देना बड़े प्रॉफिट के लिए जा सकते हो सेम चीज आप निफ्टी बैंक में अपलाई कर सकते हैं एक च साथ लेने के साथ ही ओटीम का कॉल्न कब उट लेने के साथ ही आपने लॉस का टिकेट बुख कर लिया दोमनी का सीथ ह watching ये दो डीड्स सेम तरीका आप निफ्टी सेटिएँ डेकर सकते हैं तो कॉल की पोजिशन लोग ब्रेक कảiगा तो टो पूट की पोजिश्यन अब मारकेट ने क्या किया है मारकेट ने आपका लोबरेक किया है ठीके जैसे ही लोबरेक किया आपने ट्रिल लिया अब यहाँ पे तोड़े बड़े आएंगे ठीके पचास-बम पॉइंट के तो वह आपको एड़र करने पड़ेंगे बद टार्गेट भी अगर आप देखोगे तो टागेट भी आपको 100-100-500 पॉइंट के देखने को मिलेंगे तो आप यहां पर स्टाप लोस लगा लेते थोड़े से बफ़र के साथ इतना बड़ा स्टाप लोस नहीं लेजी 44 पॉइंट और आपको अराम से मिला है वन इस्टू टू पॉइंट फाइव यहां पर फिर से देखिए आपकी तीन बजे वाली हाई मां किया इसका लोग यहां पर है आपको तब भी यहां पर आराम से वन इस्टू 1.5 का रिसू रिवर्ड मिला है ठीक है अब यहां पर देखिए कभी कभी श्रेड ना लो या फिर कम कॉंटिटी में लो तो आपके और आप प्रफिटेबल रहेंगे तो ज्यादा फाइदा है पूरा टाइम पास कर रहे है पूरा टाइम पास कर रहे है तो इसमें क्या 3 पीम का कोई भी दुनिया की स्टाटजी काम नहीं करेगी ठीक है तो यहां पर आप क्या करते आप 2.5 से 3 बज़े वाली केंडल कौन सी करने इस होगां है पांसभी लोट वो लेगा यहांपे यहां पर पमौंफ लॉट लेका जहाँ पर उसको प्रफेट होने की चांस पूरी जा था है विकाज यहां साइड वे और आपको lifetime access की free में मिल जाएगी यहां पर बहुत सारे charts बहुत सारे ideas में free में provide करता हूं तो यह सब आपको मिल जाएगा साथ में यह जो दो bundle है strategies bundle 930 12 PM 3 PM 220 यह सभी bundle दोनों साथ में आपको मिलेंगे बस आपको free है टोटल 10-15,000 का है बट मैं आपको free में दे रहा हूं तो account open करके आप बस फॉन डाट करके trading चालो कीजिए आपको free में मिल जाएगा जैसे यहां पर देखे गाईस दो पच्पन से तीन बज़े वाली candle कौनची है यह मां किया अपने दो पच्पन से तीन बज़े वाली candle high mark किया किया इस टोपलोस आप कहां लगाते मैं आपको दिखाता हूं सब डिलीट करके ठीक है आप एंट्री कहां पर लेते हैं अगर आपका premium में एसल बढ़ा आ रहा है तो quantity कम कर दो ठीक है जब अब अब कभी आपको चार लोट मिलेंगे कभी आपको तीन लोट मिलेंगे कभी आ कभी कभी दो मिलेगा एंट्री कहां लेते 44,459 की हाई है तो 44,400 की भी आप इंदमनी ले सकते थे 400,300 की आप इंदमनी स्ट्राइक पैस ले सकते हैं फ्राइडे के दिन आप ATM कर सकते हो बैंक निफ्टी में OTM भी 100 पोइंट जा सकते हो निफ्टी में आप इंदमनी ही करना के दिन भी सो पॉइंट पचास पॉइंट ओटी एम में बच जाना बस ठीक है तो आई होब गाईज आपको सबी चीजे क्लियर हुई होगी अगर क्लियर हुआ है तो प्लीज इसको अपनी स्ट्रेजी में अपलाई कीजे गरेंटी के साथ बता रहा हूं आपको बहुत बढ़ बावा ट्रेडिंग करते रही है मैं डेली लाइव आता हूं सुबह नौ बजे से लेके सामको तीन बजे तक तो आप डेली मुझे यूट्यूब पे लाइव भी जोइन कर सकते हैं एक चीज और अगर आप हमारे चैनल पर जाएंगे और वीडियो के सिक्शन में अगर आप पर कुछ वीडियो मैंने डाली हैं स्कैलपिंग ट्रेडिंग कोर्स कुछ और स्टैजीव डाली हैं जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम में लोगों की कि समय स्ट्राइक प्राइस सेलक्शन में दिक्कत आती है तो स्ट्राइक पैस अलेक्षन के वाली वीडियो आप देख लेन झाल झाल